Hey guys welcome back to my channel Bansal Biology. आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको FSSAI की तरफ से आया हुआ एक एग्जामिनेशन के बारे में बताने वाली हूँ। इसका नाम क्या है? Food Safety and Standard Authority of India की तरफ से यहाँ पर ये जो एग्जामिनेशन आया है, ये एग्जामिनेशन ट्वेंटी सेकेंड जून को इसका नोटिस आया था। ये एग्जामिनेशन किससे रिलेटेड है? फूड एनालिस्ट एग्जामिनेशन से रिलेटेड या फिर जूनियर एनालिस्ट एग्जामिनेशन से रिलेटेड है ये। इससे पहले आठ जो फूड एनालिस्ट एग्जामिनेशन ये कंडक्ट कर चुके हैं और five junior analyst examination conduct कर चुके हैं। यहाँ पर एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाला है थर्ड सितंबर को और प्रैक्टिकल होने वाला है फूड एनालिस्ट के लिए, जो कि होगा सेकेंड वीक ऑफ नवंबर के लिए। अगर हम यहाँ पर देखें आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेंटी थर्ड जुलाई तक आप अप्लाई कर सकते हो और इकतीस जुलाई जो है वो लास्ट डेट होती है। अगर मैं आपको यहाँ पर पहले इस एग्जाम के बारे में बता दूं तो देखिए बेसिकली जूनियर एनालिस्ट एग्जामिनेशन क्या होता है, अगर आपने ये एग्जामिनेशन क्लियर कर लिया तो आपको यहाँ पर FSSAI की तरफ से एक सर्टिफिकेट मिलता है। इस सर्टिफिकेट के थ्रू अगर आपको कोई वैकेंसी दिखती है, भले गवर्नमेंट वैकेंसी दिखती है, प्राइवेट वैकेंसी दिखती है, तो आप वहां पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जूनियर एनालिस्ट एग्जामिनेशन का होता है जिसमें आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए होता है। वहीं फूड एनालिस्ट एग्जामिनेशन के लिए आपको तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। तो इसके बारे में और हम समझते हैं आगे जाके। तो अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो एग्जामिनेशन होने वाला है, मैंने क्या कहा कि थर्ड तारीख से जो है ये स्टार्ट होगा यहाँ पर इसका रिसीव करने के लिए। आज तो पच्चीस तारीख है, अभी तक पोर्टल ओपन नहीं हुआ है। तेईस तारीख जो है लास्ट डेट है। क्लोजिंग डेट जो होगी फीस भरने की इकतीस जुलाई होगी। एडमिट कार्ड आ जाएगा फोर्टीन अगस्त से। जो एग्जामिनेशन होगा, date of computer based test होगा थर्ड सितंबर को। अनाउंसमेंट ऑफ रिजल्ट होगा फिफ्टींथ सितंबर को। Starting date for online application ये किन के लिए? ये फूड एनालिस्ट के लिए। अगर आपको फूड एनालिस्ट बनना है तो उसके लिए आपका प्रैक्टिकल एग्जाम वगैरह होने वाला है और जूनियर एनालिस्ट के लिए सिर्फ और सिर्फ एग्जाम होने वाला है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो असेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या मांगते हैं, ये बैचलर्स हो सकती है, आपकी मास्टर्स हो सकती है, डॉक्टरेट डिग्री हो सकती है केमिस्ट्री में, बायोकेमिस्ट्री में, माइक्रोबायोलॉजी में, डेयरी में, chemistry, agriculture sciences, agriculture, animal science, fisheries science, biotechnology, food safety, food technology, food nutrition, dairy, oil, veterinary, इन सब में से किसी में भी हो सकती है। या फिर आपकी यहाँ पर from a university established in India by law और in an associate of institutes of chemist by examination in the section. तो ये सारे में से किसी में भी आपकी हो सकती है, बैचलर्स हो सकती है, मास्टर्स हो सकती है, डॉक्टरेट डिग्री हो सकती है। आपको कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, कोई इसमें रिजर्वेशन नहीं है, कोई एज लिमिट नहीं है। आपको फीस पे करनी पड़ेगी पंद्रह सौ रुपए जो कि नॉन रिफंडेबल होगी। वही फूड एनालिस्ट के लिए अगर हम यहाँ पर जाएं तो फूड एनालिस्ट के लिए आपको एक्सपीरियंस वगैरह चाहिए होता है तीन साल का एटलीस्ट। तो ये सारी चीजें जो है वो फूड एनालिस्ट के लिए, तो उनको एक्सपीरियंस वगैरह की जरूरत पड़ती है।
अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर जो फूड एनालिस्ट और जूनियर एनालिस्ट है, इनका एग्जामिनेशन प्लान कैसे रहेगा आप देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर जो है क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन नंबर जो होगा वो 200 होगा। वेटेज परसेंटेज में कितनी रहने वाली है यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर फूड लॉ स्टैंडर्ड से रिलेटेड होगा, planning organisation, principle of food preservation, principle and basic of human nutrition, food chemistry, food microbiology, hygiene, physical, chemical, instrumental instrumental analysis के ऊपर सारी चीजें जो है आपको एग्जाम पेपर में मिलेगी। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होने वाले हैं, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन रहने वाला है, डिडक्ट कर दिए जाएंगे वन मार्क अगर आप गलत जवाब देंगे। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स तो लेकर ही आना पड़ेगा। अगर हम जे ए ई यानी कि जूनियर एनालिस्ट की बात करें तो जिन्होंने कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट क्लियर कर लिया उनको सर्टिफिकेट दिया जाएगा as a qualified junior analyst. JEAE qualified candidates will be allowed to appear for practical examination for FAE only after obtaining a three years of experience. तो अगर आपने थ्री इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस आपने ले लिया तो आप FAE के लिए जो प्रैक्टिकल एग्जाम होता है उसके लिए जा सकते हैं। The opportunity is available to qualified JAE only once in a lifetime. Syllabus जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, तो आप ये सिलेबस देख सकते हैं, पूरा यहाँ पर सिलेबस रहने वाला है। तो आप ये सारी चीजें चेक करने कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप ये पूरा सिलेबस जो है वो आराम से आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। प्रिंसिपल एंड बेसिस और basics of human nutrition, food chemistry, ये सारा जो है यहाँ पर सिलेबस है। डीएनए, न्यूक्लिक एसिड, माइक्रोबायोलॉजी, फिर ये सारी चीजें यहाँ पर आएगी। फिजिकल, केमिकल, इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस, ये सारी चीजें यहाँ पे आने वाली है। सजेस्टेड रीडिंग्स, आप ये सारी रीडिंग्स कर सकते हो, ये सारी चीजें आप देख सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। तो ये सारी चीजें यहाँ पर है। एप्लीकेशन फॉर फूड एनालिस्ट या फिर जूनियर एनालिस्ट के लिए जो एप्लीकेशन होगी वो ऑनलाइन बेसिस पे होगी। एक ही लिंक है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। तो these all things they have mention. तो यहाँ पर अगर आप इंटरेस्टेड हो कि अगर आपको यहाँ पर एक जूनियर एनालिस्ट बनना है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर भी सकते हैं। इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस भी यहाँ पर दे रखे हैं, तो आप यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस भी इनके अच्छे से पढ़।